Welcome students, तो कैसे हैं आप? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो इस वीडियो में देखेंगे Excercise6.3 के दो क्वेश्चन, questionnumber18 और questionnumber19। ठीक है, दोनों ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो questionnumber18 देखते हैं पहले क्या बोला है। For the curve y equals to में four x cube minus two x की power five, find all the points at which the tangents passes through the origin. Question को समझेंगे अच्छे से। देखो भाई, इक्वेशन ऑफ कर्व की हमारे पास क्या है, y equals to में four x cube minus two x की पावर फाइव, और हमें सभी पॉइंट्स बताने हैं at which the tangents passes through the origin. अब ओरिजिन से पास कर रही है यानी कि पॉइंट्स क्या आ गए हमारे पास, जीरो जीरो, एक्स भी जीरो और वाई भी जीरो। क्लियर यहाँ तक? तो देखो सबसे पहले निकालते हैं स्लोप इस कर्व का। ये हो गया हमारे पास y equals to में four x cube minus two x की पावर फाइव। तो डिफ्रेंशिएट करते हैं both side with respect to x. तो y का हो जाएगा डी वाई अपॉन में d x, four x cube का क्या हो जाएगा, फोर तो आगे रहेगा, एक्स क्यूब का क्या हो जाएगा, पावर आगे, पावर में से एक कम यानी कि थ्री एक्स स्क्वेयर। तो ये हो गया भाई ट्वेल्व एक्स स्क्वेयर माइनस में टू आगे रहेगा, एक्स की पावर फाइव का क्या हो जाएगा, पावर आगे, पावर में से एक कम यानी कि फाइव एक्स की पावर फोर, और पहले से ही टू आगे है तो फाइव टू ज़ा टेन, तो टेन और एक्स की पावर फोर। क्लियर है यहाँ तक? ये आ गया हमारे पास स्लोप। अब देखो भाई हमें क्या करना है, सभी पॉइंट्स बताने हैं। तो यहाँ पर एक लाइन लिखेंगे, यहाँ पर लिखना है therefore the slope of the tangent at a point x comma y, हमने यहाँ पर मान लिया x comma y is twelve x square minus ten x की power four. The equation of the tangent at x comma y is given by. अब इक्वेशन ऑफ द टेंजेंट आपको पता है क्या होती है, वाई माइनस वाई वन, इसको डिनोट करते हैं कैपिटल वाई से, माइनस वाई वन। अब ये छोटा वाई ले लेते हैं वाई वन की जगह पर, ठीक है, क्योंकि हमने यहाँ पर माना है ये एक्स वन हो गया, ये वाई वन हो गया। तो y minus y one equals to में क्या होता है भाई, एम यानी कि स्लोप, स्लोप क्या है आपके पास twelve x square minus ten x की पावर फोर डी वाई अपॉन में डी एक्स, अभी हमने ऊपर निकाला, ठीक है। इंटू में क्या हो जाता है एक्स माइनस एक्स वन। अब बड़ा एक्स ले लेते हैं और एक्स वन की जगह पर है हमारे पास छोटा एक्स। क्लियर, इसको सोल्व करते हैं। अब देखो यहाँ पर आपने पढ़ा है tangents passes through the origin. अब पासिस थ्रू द ओरिजिन है तो आपके पास एक्स और वाई क्या हो जाएंगे, दोनों जीरो हो जाएंगे। अब एक्स की जगह पर भी जीरो रख दो और वाई की जगह पर भी जीरो रख दो। तो ये जो कैपिटल वाई है और कैपिटल एक्स है इनकी जगह पर रखना है भैया आपने जीरो, ठीक है। तो जीरो माइनस का वाई इक्वल्स टू में ट्वेल्व एक्स स्क्वेयर माइनस का टेन एक्स की पावर फोर और ये हो जाएगा जीरो माइनस का एक्स। क्लियर यहाँ तक? इसको सोल्व करते हैं, ये हो जाएगा माइनस का वाई इक्वल्स टू में ये ट्वेल्व एक्स स्क्वेयर माइनस का टेन एक्स की पावर फोर और माइनस का एक्स इंटू में है। यहाँ से आ जाएगा आपके पास y इक्वल्स टू में ट्वेल्व एक्स की पावर थ्री, इस एक्स की इन दोनों के साथ मल्टीप्लाई कर दो, इस माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, क्लियर। और यहाँ पर माइनस का टेन एक्स की पावर फाइव। अब ये हमारे पास किसके इक्वल आ गया, y के इक्वल। और हमारे पास देखो ऊपर आपके पास y किसके इक्वल है, आल्सो y इक्वल्स टू में स्टार्टिंग में आपके पास जो कर्व की इक्वेशन गिवन है वो है y इक्वल्स टू में four x cube minus two x की पावर फोर। तो y इक्वल्स टू में फोर एक्स क्यूब माइनस में टू एक्स की पावर फाइव। तो दोनों की हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड इक्वल है तो राइट हैंड साइड भी इक्वल होगी। तो यहाँ से हम लिखेंगे ट्वेल्व एक्स की पावर थ्री माइनस का टेन एक्स की पावर फाइव इक्वल्स टू में फोर एक्स की पावर थ्री माइनस का टू एक्स की पावर फाइव। क्लियर यहाँ से इसको सोल्व कर लेते हैं, ये हो जाएगा एट एक्स की पावर फाइव माइनस में एट एक्स की पावर थ्री इक्वल्स टू में जीरो। देखो ये माइनस का टेन एक्स की पावर फाइव था, उस साइड जाके प्लस का हो जाएगा, ये माइनस का टू एक्स की पावर फाइव है तो बच जाएगा प्लस का एट एक्स की पावर फाइव। ये हमारे पास प्लस का ट्वेल्व एक्स क्यूब था, ये उस साइड जाके माइनस का हो जाएगा, और ये प्लस का फोर है तो माइनस का एट एक्स क्यूब बच जाएगा। क्लियर यहाँ तक। और यहाँ पर देखो भाई ये एट मैं यहाँ से कॉमन ले दूंगा और ये इस साइड नीचे जाके जीरो बन जाएगा, तो यहाँ से एक्स की पावर फाइव माइनस एक्स की पावर थ्री इक्वल्स टू में जीरो। अब मैं यहाँ से ले दूंगा एक्स क्यूब कॉमन, तो ये हो जाएगा x square minus one equals to में जीरो। तो एक तो एक्स की वैल्यू आ गई जीरो, दूसरी क्या आ गई एक्स की वैल्यू एक्स स्क्वायर माइनस वन है ना, तो एक्स इक्वल्स टू में आ जाएगा वन के, और एक्स की वैल्यू आ जाएगी भाई प्लस माइनस वन। एक्स की तीन वैल्यू आ गई हमारे पास, तो एक्स की तीन वैल्यू आई है तो वाई की भी तीन आएंगी। तो यहाँ पर हम चेक करते हैं व्हेन एक्स इक्वल्स टू में जीरो, तो वाई आपके पास क्या हो जाएगा, देखो इक्वेशन नंबर फर्स्ट में रख देंगे उठाकर, तो एक्स की जगह पर हमें क्या रखना है, जीरो रखना है, तो वाई हो जाएगा आपके पास फोर इंटू में जीरो का क्यूब माइनस टू इंटू में जीरो की पावर फाइव, ये हो गया जीरो। अब एक्स इक्वल्स टू में वन पे चेक करो, वाई हो जाएगा फोर इंटू में वन का क्यूब माइनस में टू इंटू में वन की पावर फाइव इक्वल्स टू में टू। अब की बार चेक करो माइनस वन के लिए, तो ये हो जाएगा वाई आपके पास फोर इंटू में माइनस वन का क्यूब माइनस में टू इंटू में माइनस वन की पावर फाइव, ये हो जाएगा अभी माइनस का two. Hence the required points are, देखो भाई जीरो जीरो वन कोमा टू और माइनस वन कोमा माइनस का टू, ये हो गया आपके पास आंसर। पॉइंट्स हमने यहाँ पर निकालने थे, पॉइंट्स निकाल के दिखा दिए, देख सकते हो आप एक बार फिर से, ठीक है। इजी क्वेश्चन था, कोई बड़ी बात नहीं है। स्लोप निकालो, फिर हमें पता है इक्वेशन ऑफ टेंजेंट क्या होती है, उसकी हेल्प लो और वाई की वैल्यू निकालो, फिर एक्स की वैल्यू निकाल दो। क्लियर यहाँ तक। अब देखिए भाई questionnumber19, questionnumber19 में देखो क्या बोला, find the points on the curve x square plus y square minus two x minus three equals to में zero at which the tangents are parallel to the x axis. अगर आपके पास क्या हो, parallel to the x axis हो, तो उस कंडीशन में आपका स्लोप किसके इक्वल हो जाता है, जीरो के इक्वल हो जाता है, ठीक है। आपने इंट्रोडक्शन में पढ़ी थी ये बात, ध्यान हो तो आपको। तो यहाँ से देखो भाई इक्वेशन ऑफ द कर्व हो गई आपके पास एक्स स्क्वायर प्लस में y square minus two x minus का थ्री इक्वल्स टू में जीरो। डिफ्रेंशिएट करेंगे क्योंकि हमें तो स्लोप चाहिए, तो यहाँ पर डिफ्रेंशिएट करते हैं both side with respect to x, तो एक्स स्क्वायर का तो हो जाएगा टू एक्स प्लस में वाई स्क्वायर का हो जाएगा टू वाई इंटू में वाई का भी होगा क्योंकि विद रिस्पेक्ट टू एक्स कर रहे हैं, तो वाई का हो जाएगा डी वाई अपॉन में डी एक्स, माइनस में टू एक्स का हो जाएगा माइनस का टू और माइनस में थ्री का हो जाएगा माइनस का जीरो। क्लियर यहाँ तक, इक्वल्स टू में जीरो का तो जीरो।
अब देखो भाई यहाँ से हमें क्या चाहिए, डी वाई अपॉन में डी एक्स चाहिए, तो सभी टर्म्स को उस साइड ले जाओ। यहाँ पर मैंने रख लिया, देखो वाई इंटू में डी वाई अपॉन में डी एक्स रखा है बस, बाकी सभी को उस साइड लेगा। ये माइनस का टू इस साइड आके प्लस का टू हो जाएगा, ये प्लस का टू एक्स है, इस साइड आके माइनस का टू एक्स। हमें तो डी वाई अपॉन में डी एक्स चाहिए। देखो ये मैं यहाँ से अगर कॉमन ले दूँ टू तो ये हो जाएगा वन माइनस का एक्स अंदर। अब ये है हमारे पास टू इंटू में वन माइनस एक्स और अपॉन में क्या आ जाएगा, ये टू वाई भी अपॉन में आ जाएगा, इस टू से ये टू कैंसिल हो गया भाई, ये आ गया हमारे पास वन माइनस एक्स अपॉन में वाई, डी वाई अपॉन में डी एक्स आपके पास आ गया। तो यहाँ पर हम लिखेंगे, हमें पता है अगर आपके पास parallel to the x axis है तो उस कंडीशन में स्लोप क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। तो ये लाइन लिख देते हैं, तो लिखेंगे now the tangents are parallel to the x axis if the slope of the tangent is zero, ये तो हमें पता है। तो वन माइनस एक्स अपॉन में वाई, ये हमारे पास स्लोप आया ना, इक्वल्स टू में जीरो हो जाएगा, ये वाई इस साइड आगे जीरो, तो one minus x equals to में जीरो और एक्स की वैल्यू आ जाएगी वन। अब एक्स की वैल्यू वन आ गई तो हमें वाई की वैल्यू भी चाहिए, तो पुट कर देते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में, इसको मान लेते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। यहाँ पर हम पुट करेंगे एक्स की जगह पर वन, तो एक्स की जगह पर वन पुट किया तो हमारे पास आ गया वाई स्क्वायर इक्वल्स टू में फोर, तो वाई आ गया हमारे पास प्लस माइनस टू, तो ये वाई की दो वैल्यू आ गई ना, और एक्स की वैल्यू आई है एक हमारे पास वन, ठीक है। तो hence the points at which the tangents are parallel to the x axis are one comma two और वन कोमा माइनस टू। ये हो गया आपके पास फाइनल आंसर। पॉइंट्स बताने थे तो पॉइंट्स हमने बता दिए, था ना बिल्कुल इजी क्वेश्चन ये भी, ठीक है। अच्छे से नोट कर लें इसको, स्टेप बाय स्टेप समझ लें। कमेंट बॉक्स में बता दें अगर आपको समझ में नहीं आया तो वहाँ से मैं आपको और अच्छे से क्लियर करा दूँगा अगर कुछ डाउट रहता है तो। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपने क्लासमेट के साथ इस वीडियो को शेयर कर दें, अपने ग्रुप्स में इसको डाल दें, ठीक है। Okay, thanks for watching.